तो आज है हमारा मलेशिया ट्रिप का डे फोर और ग्रैंड आयन डेलेमन से चेकआउट करके हम निकल पड़े हैं kuala Lumpur की ओर। रास्ते में हम जाएंगे Chin Swee Temple. Chin Swee Temple एक चाइनीज़ फिलोसोफर का टेम्पल है जिसे बनाने में तकरीबन बीस साल लगे थे और अप्रॉक्सीमेटली 4600 फीट के हाइट पे ये टेम्पल है। और यहाँ पे नाइन स्टोरी एक पगोड़ा भी है जिसके टॉप पे जाके बहुत अच्छा व्यू पूरे जेंटिंग हाईलैंड के एरिया का आता है। Chin Swee Temple के बाद में हम जाएंगे Batu Caves, जो on the way to Kuala Lumpur ही है। Kuala Lumpur से बीस किलोमीटर पहले ही है। अगर आप kuala Lumpur में भी रहते हो तो it will take just thirty minutes to one hour to reach to Batu Caves from anywhere in Kuala Lumpur. तो वो जो केव्स है वो लाइमस्टोन केव्स है और उस केव के एरियाज में काफ़ी सारे हिंदू टेम्पल्स भी है। और आपने कभी मलेशिया का फेमस गोल्डन स्टैचू देखा होगा भगवान का, तो वो मुरुगन भगवान का स्टैचू है। After fifteen minutes of short ride हम आ गए हैं Chin Swee Temple. सामने ये जो नाइन फ्लोर्स का पगोड़ा दिख रहा है, it is a part of the temple premises here. Left side में नीचे एक्चुअल टेम्पल है और इस पगोड़ा में हम ऊपर जाएंगे। पहले ही ये टेम्पल हिल स्टेशन पे है और उसमें भी नाइन फ्लोर का पगोड़ा है। तो ओवरऑल थ्री सिक्सटी व्यू यहाँ से काफ़ी सुंदर आने वाला है। ऊपर भी हम जाएंगे, उसके पहले थोड़ा पूरा एरिया कवर कर लेते हैं। ये टेम्पल फेमस है for ten chambers of hell, जहाँ पे दस अलग-अलग प्रकार से बताया गया है कि जो पापी लोग हैं उनको नर्क में कैसी सज़ा मिलेंगी, उनकी आफ्टर डेथ लाइफ कैसी रहेगी नर्क में, based on the crimes they have committed. For example, अगर किसी ने मर्डर किया है, किसी ने टैक्स इवेजन भी किया है, किसी ने चोरी की है, या फिर जितने भी छोटे-मोटे बुरे काम उस ज़माने में पॉसिबल रहे होंगे उसके हिसाब से कैटेगराइज करके चेम्बर्स बनाए गए हैं। जब हम ऊपर वॉक करेंगे तो हमें वो दिखने वाले हैं। टेम्पल के प्रीमाइसिस में भगवान बुद्धा का भी काफ़ी बड़ा एक स्टैचू है। जो Chin Swee थे वो बुद्धिस्ट थे ऐसा माना जाता है। तो बुद्धिस्ट थीम पे ये पूरा टेम्पल और ये पूरा कैंपस बना हुआ है।
अभी हम ऊपर की ओर जा रहे हैं। वहाँ जाने के लिए रैंप बना है सिंपल, और उसी रास्ते में टेन चैम्बर्स ऑफ हेल है, जिसके अंदर काफ़ी डिटेल में डिस्क्राइब किया गया है कि किसको कैसी सज़ा मिलने वाली है बेस्ड ऑन उन्होंने कैसे पाप किए थे। मेरे हिसाब से तो इस सिस्टम के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों हैं। या तो इंसान क्राइम करना छोड़ देगा इस डर से कि मरने बाद उसको कैसी लाइफ मिलेगी, या फिर इंसान ऐसे क्राइम चूज़ करेगा जिसकी सज़ा वो भुगतने को तैयार है। तो it is a double edge sword. Chamber of hell देखने के बाद हम चले हैं पगोड़ा की ओर। नाइन फ्लोर्स है, काफ़ी स्टीप है, तो थोड़ी थकान यहाँ पे महसूस होती है, लेकिन यहाँ से जो आपको व्यू आएंगे it is all worth it. आपको टेम्पल की साइड देखने मिलेगी, अपोजिट में जो हिली एरिया है वो देखने मिलेगा। Actual Chin Swee temple pagoda से नीचे की साइड में है, तो पगोड़ा उतरने के बाद में आपको और नीचे जाना होता है। काफ़ी सुंदर टेम्पल है, सामने कोई पॉन्ड है जिसके अंदर काफ़ी सारी फिश और कछुए हैं। और एक ख़ास बात जो मुझे यहाँ की लगी वो है यहाँ की अगरबत्तियाँ इतनी बड़ी है, it is a size of your foot, और कुछ एकदम इनोवेटिव शेप में, अ, टांग के रखी हुई है, आपको वीडियो में दिखेगी।
इसमें कछुए थे ना?
और ये टेम्पल का आर्किटेक्चर जो है ये चाइनीज़ टेम्पल्स के जैसा है। Of course Chin Swee being Chinese, Chinese architecture रहना ही था।
अगरबत्ती देखो कैसी जलाई हुई है। यस।
तो Chin Swee Temple के बाद after one hour of cab ride हम पहुंच गए Kuala Lumpur और डायरेक्टली हम आए हैं Batu Caves, जहाँ पे ये 140 फीट का मुरुगन स्वामी का स्टैचू है और केव्स जो है वो ऊपर की साइड में है, जिसके लिए यहाँ पे 300 कलरफुल स्टेयर्स दी गई है। सो, थोड़ा फिजिकली डिमांडिंग एक्टिविटी है, तो उस हिसाब से प्लान करके आइए अगर आपके साथ में किड्स है या फिर पेरेंट्स या एडल्ट्स आपके साथ में है तो। यहाँ की एक बात जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी वो ये थी कि थ्रू आउट कैंपस काफ़ी लाउड म्यूज़िक या गाने बज रहे थे, भले ही रिलीजियस क्यों ना हो, but it is not soothing. आप इरिटेट हो जाते हो, इतने लाउड आवाज़ पे यहाँ पे गाने बजाए जा रहे थे। हमारे लिए तो भी एक बार का टॉलरेबल है या एक्सेप्टेबल है, लेकिन जो लोग ऐसे माहौल में ना रहते हो उनके लिए मैं कहूँगा कि it is not good experience. और एक चीज़ ये कि पूरे जो अंदर की केव्स है इनको प्रिजर्व करने के बजाय अंदर टेम्पल्स बनाए गए हैं, तो मेरे हिसाब से टेम्पल्स नीचे बनाए जा सकते थे और भी अच्छे बनाए जा सकते थे, लेकिन केव्स जो है अंदर उनको अनटच्ड रखना चाहिए था as a archaeological site, but it's fine, जो है वो है। ऐसी केव्स हमने फिलीपींस में भी देखी थी, यूएस में भी देखी है। सो आपको similar caves across the globe बहुत जगह देखने मिल जाएगी। और एक केव्स फॉर्म होने को क्रोर्स ऑफ ईयर्स लगते हैं। Batu Caves जो है इसको भी माना जाता है कि इसकी एज 40 करोड़ ईयर्स है। सो डेफिनेटली ऐसी चीज़ें हमने प्रिजर्व अच्छे से करके रखनी चाहिए।
Batu Caves के प्रीमाइसिस में काफ़ी टेम्पल्स है। दोपहर में जब हम यहाँ पे आए थे तो डायरेक्ट कैब करके यहाँ पहुँचे थे। हमारा उसमें लगेज भी था जो हमने स्टोर रूम में रखा था, लेकिन तब धूप भी बहुत थी और हम थक चुके थे केव्स में ऊपर जाके नीचे आने बाद, तो हमने टेंपल से आके एक्सप्लोर नहीं किए थे। और हमें पता है कि हम Batu Caves के पास में ही रहने वाले हैं, तो हमने सोचा था कि हम रात में आएंगे डिनर के बाद। तो अभी पास में ही हमने साउथ इंडियन रेस्टोरेंट में डिनर किया और फिर वहीं से चलते हुए हम एक बार फिर रात में टेम्पल्स देखने के लिए यहाँ आ गए हैं। तो जैसे मैंने पहले भी कहा था कि साउथ इंडियन स्टाइल के ही सारे टेम्पल्स है, स्पेशली तमिलनाडु साइड के। अगर आप रामेश्वरम गए होंगे, मदुराई गए होंगे, तो जैसे टेम्पल्स आपको वहाँ देखने मिलते हैं, वैसे ही आर्किटेक्चर के टेम्पल्स आपको यहाँ भी देखने मिलेंगे। Overall it was a spiritual day. और कल हम जाएंगे लांगकावी, और for rest of the Malaysian trip हम लांगकावी में ही रुकने वाले हैं।